तो आज लग रहा है गाईश कुछ होगा ठीक है कबतर खोने का चांसेश बहुत ही ज्यादा हो गया यह देखो गाईश कितना सारे कबतर एक साथ होके है देखो गाईश कितना हाइट पर जाके उर रहा है यह दो एक साथ होके उर रहा है और उसके उपर जो तीन कबतर उर रह तो देखो गईस सारे कबकुतर एक साथ होके नीचे आने की बाजा उपर जाने लगए ठीके गईस देखो कितना चान्दा तरीके से घर के उपर ऊड़ रहे और यह दिको गईस आस्मन पुड़ा किलियार है इस साइड पर और इस साइड पर काली बादल है और उसके उपर तो आप लोगों तो आप लोगों बतल गया ठीक है जब कब रहा है था तो मुअसाम कितना शही था अभी दिखो पुरा काली बादल किस तरह से आरे और पहुत है पर चला गया इसलिए कुछ कब भूतर को भी छहत पर चोड़ दिया और आप लोगों दिखाऊंगा गाइस दि एक साथ आ रहे है और उसको बहुत है पर चाहिए और उसको दिखाना इंपोसिबल होड़े आप लोगों क्या ही बताओं ठीक है रहें तो आज लग रहा है इसको दिखाना इंपॉसेबल हो रहा है आप लोगो जूम करके दिखाने कारे तो गाइस चाट से बादल जम करें और इस फचर पाड़ का फिर से उड़ा दिया जो कबतर च्छत पे छोड़ के रखा था और बारिस भी आ रहा है ठीक है तेज बारिस आ रहे देखके लाग रहे और जो कबतर उपर उड़ रहे हैं आप लोगों क्या ही बताओ इतना हाइट पे जाके उड़ रहे हैं और कबतर को जूम करने के भाद भी लेके नहीं आप आ नहीं तो बहुत हाइट पे कबतर उड़ रहे है और खोने का चांसे बहुत ज्यादा हो गया इस कबतर का और उसके बाद देखो गाईस दो चार कबतर को फिर से चाथ पे छोड़ दिया और बारिस भी होना स्टार्ट हो गया और उसके साथ साथ जो देखो उपर चार- कबतर इसलिए और बारिस बीस्टार्ट हो गए इसके इतना हइट पे तो सीचूसन बहुत ही खड़ाब हो गया इसक्या बाता हूं और कुछ कबतर मुझे लग रहे है इस साथिकता पड़ेगा इस तो आभी देखो गाईस बारिस के साथ ता तेज हवा बे चल रहे है देख कबदर को कुछ छोड़के रखा हूँ यह पानी में भीग रहा है ठीक है तो गैस हालत बहुत ही खराब है देखो किस तरह से बारिस होना स्टार्ट हो गया इस साइट पर देखो और उपर दोचर कबदर स्रिफ आ रहे है और पांच से कबदर तो चला गया उपर काली बादल म अब तेज बारिस आ ठीक है ठीक है और देखो उनमें से कबदर जो छोड़के रहा था सारे कबदर किस तरह से भीग गया आप लोग देखो ठीक है और जो कबदर उड़ रहे थे आभी तो सिर्फ तीन-चर कबदर नीचे उत्रा है उड़ने वाला कबदर उनमें से एक कबदर ना रहा और यह चोटिया लाया ठीक है यह तीनी कबदर आभी वापस आया और पांच-छे कबदर अभी तक उपर उर रहे थे ठीक है तो इतना जोर बारिस आया तेज हवा भी आ रहे तो मुझे लग रहे है वो कबदर का खोने का चांस हांडेट पसन हो गया तो उन उनमें से दो कबदर ही वापस आया तीन कबदर और साथ कबदर अभी भी नहीं आया ठीक है गाईस तो देखते गाईस उसको अपडेट में आप लोगो दोंगा तो यह बारिस को रूप में तो इतना जोर बारिस हो रहे है तो गाईस अभी मैं देखूंगा कितना सारे कबदर आयेगा कि नहीं ठीक है अभी में ठीक ठाक से गिन लिया कबदर को सर्फ तीन कबदर देखो एक चोटियल आया और यह मदराशी आया और एक लाल से यह तीन कबदर उरके बैठाए गाईस और जितना सारे कबदर नीचे आप रूख देख रहे थे उनमें से कबदर क अज़ी छोड़ना पड़ा तो यह बैठ यह तर भी घर के उपर आया था यह तो आप धी जा रहे तो फेर से उड़ाऌगा तो इस तरह से वह कबुतर को बिठा लेना चाहिए गाइस देखते गाइस वह कबुतर बैठ जाती कि नहीं गए यह दुखा आ रहे कबुतर आप लोगों तो गाइस उसके बाद सारे कबुतर को लॉप के आंदर कर दिया और बहुत सारे कबुतर भीग गया ठीक है क्योंकि बारी सुखा तो कबुतर भीग गया तो टूटाली जितने सारे कबुतर मेरा मीशिंग है आप लोगों को दिखाऊँगा ठीक गाइस तो देखो गाइस इस केज में जो दुबाज था ठीक है वह दुबाज आभी मिसिंग है और इसके बाद इसके नीचे गाइस देखो इन केज में अंदर कर दिया क्योंकि इस केज का अंदर घर्मी रहती है इसलिए केज का अंदर ज्यादा धिक गया थे गाइस तो ये बाप फासी किया और एक मदराशी नर रहते थे वो दुनों मिसींग है तो टूटाली गाईस छे कबुतर मिसींग है देखते हैं कबुतर घर बापसी करबाते हैं कि नहीं गाईस क्योंकि बहुती ज़्यादा जोर बारिस हुआ गाईस तो बारिस में कबुतर पुरा भीग जाएगा तो बापस करेगा तो आप लोगो वीडियो में आप्टेट भी दूँगा तो तब तक के लिए गाइस बाबाई आपना ध्यान रखना हैपी रहना अल्ला हाफिज